दोस्तों, Study91 के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष भारतीय संविधान के अगले क्लास को लेकर हाजिर हूं दोस्तों, जो कि आज हमारा एक सौ पचासीवां लेक्चर है। इसी सीरीज में डेढ़ सौ लेक्चर में हम लोगों ने इतिहास विषय को कवर किया। आगे एक सौ इक्यावन नंबर से एक सौ पचासी जो हमारा चल रहा है, ये भारतीय संविधान की क्लास चल रही है। आज हमारी पैंतीसवीं क्लास है, थर्टी फाइव लेक्चर हो जाएगा। और आज की क्लास अगर आप अटेंड करते हैं दोस्तों, तो आज हम कवर करने वाले हैं पाँच हज़ार पाँच सौ इक्कीस से लेकर के पाँच हज़ार पाँच सौ पचास तक के सवालों को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। यानी आज की क्लास कवर करने के बाद आपके पास पाँच हज़ार पाँच सौ पचास सवाल पूरे हो जाएंगे, ठीक है। और आज हमने टॉपिक क्या चूज किया दोस्तों, तो टॉपिक है संसद, और संसद में सामान्य एवं विधायी प्रक्रिया से संबंधित बहुत सारे सवाल बनते हैं, उन सवालों पर हम चर्चा परिचर्चा करने वाले हैं। जैसे एग्जाम्पल लिख रहा है, किसी विषय पर सदन की राय जानने के मसौदे को क्या कहा जाता है। एक लाइन में सवाल आता है, बहुत सारे बच्चे बता नहीं पाते हैं। लिख रहा है कितने सदस्यों की अनुमति के पश्चात स्थगन प्रस्ताव लाया जाता है, या फिर सदन की कार्यवाही में पहला विषय कौन सा होता है, या फिर कटौती प्रस्ताव किस प्रकार का प्रस्ताव है, या फिर सवाल आ गया कि भारत में अल्पकालीन चर्चा की शुरुआत कब हुई थी, तारांकित प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार दिया जाता है। इस तरह के तमाम ऐसे सवाल परीक्षा में पूछे जाते हैं जिनका जवाब देने में आप असमर्थ होते हैं। जब कभी आप संविधान पढ़ रहे होते हैं ना, तो ये सारे टॉपिक आप छोड़ देते हैं जो आजकल हम लोग पढ़ा जा रहा है, ठीक है। आप सोच सकते हैं कि पैंतीस लेक्चर हो चुके हैं, अभी संविधान के दोस्तों हम लोग संसद वाले टॉपिक पर ही पढ़े हुए हैं, और सोचो आगे भी कितनी टॉपिक है जिस पर चर्चा बाकी, तो बहुत विस्तार से हम लोग यहाँ चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। याद रखें दोस्तों, Study91 के प्लेटफॉर्म से अभी मॉडर्न हिस्ट्री का एक शानदार सा बैच चल रहा है। दोस्तों, मैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री क्यों कह रहा हूं लेने के लिए, मैं कहता हूं मेरा अपना कॉन्सेप्ट है कि आप विषय को एक बार पढ़िए, इतना बेजोड़ तरीके से, इतना जोरदार तरीके से चीज़ों को पढ़ लीजिए कि भारत का कोई भी एग्जाम हो आपको डाउट नहीं आना चाहिए, ठीक है। इसी क्रम में दोस्तों आपको पॉलिटी की क्लास भी दी जा रही है, हिंदी की क्लास तो दोस्तों हमारी सुपर सेलिंग क्लास है, ठीक है। आप एक मौका भर दीजिए, जुड़िए हमारे साथ। कैसे जुड़ना है तो हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। सीधे आते हैं अपने सवालों पर और पढ़ना आरंभ करते हैं, ठीक है। एक एक सवाल सोच समझ के पढ़िएगा और जवाब दीजिएगा। एक सौ पचासीवां लेक्चर है और आज की क्लास में हम पाँच हज़ार पाँच सौ पचास सवाल कवर करने वाले हैं। संसद के सामान्य और विधायी प्रक्रिया से संबंधित सवालों को हम हल करने चल रहे हैं, जो कि भारतीय संविधान से संबंधित है। पहला सवाल बहुत आसान सा है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या होता है, ठीक है। ये जो शून्यकाल होता है, शून्यकाल किसकी देन है दोस्तों, तो याद रखिएगा शून्यकाल अगर पूछता है किसकी देन है शून्यकाल, बताइए किसकी देन है, तो याद रखेंगे अगर ये सवाल आता है ना तब आप जवाब दीजिएगा किसकी देन है, याद रखेंगे शून्यकाल भारत की देन है। जी हाँ दोस्तों, भारत की देन है, ठीक है। अच्छा, शून्यकाल का अर्थ क्या होता है दोस्तों, शून्यकाल का अर्थ होता है प्रश्नोत्तर काल। क्या होता है दोस्तों, प्रश्नोत्तर काल। यह वह समय होता है जब क्या किया जाएगा दोस्तों, जब संसद के अलग अलग सदनों में क्या किया जाएगा, प्रश्न किया जाएगा और उसका उत्तर प्राप्त किया जाएगा, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, प्रश्नोत्तर काल कहते हैं। लिख रहा है संसद में अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान दीजिएगा, अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न किस काल में पूछे जा सकते हैं, तो यही जो शून्य काल है या प्रश्नोत्तर काल है, ये काल इसीलिए है कि इस काल में संसद के सदस्य क्या कर सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो पूछ सकते हैं। अच्छा, एक मैं चीज बताना चाहूंगा, आप सभी हो सकता है न जानते हो, होता क्या है ना कि संसद में मान लीजिए लोकसभा है, अब लोकसभा मान लीजिए 545 लोग भरे हैं, 545 संख्या भी बड़ी होती है, ठीक है। अब 545 लोग बैठे हैं और वहां पर अलग-अलग सवाल सबका हो सकता है, बेशक हो सकता है, लेकिन दोस्तों सवाल कोई व्यक्ति ऐसे ही नहीं पूछ सकता, उनको लिखित रूप से लोकसभा अध्यक्ष को देना पड़ता है कि हम संसद में खड़ा होकर सवाल पूछना चाहते हैं, हम ये सवाल पूछना चाहते हैं, तब उसे मौका दिया जाता है, तब वो अपना सवाल पूछता है। इतनी लंबी प्रक्रिया होती है, होती है, क्या किया जाए, ठीक है। इसलिए दोस्तों क्योंकि संसद का जब सदन चल रहा होता है, जब कार्यवाही चल रही होती है ना, वो पीरियड बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और उसमें बहुत पैसे खर्च होते हैं, उतने लोगों को वहाँ पे आना, रोकना, उनके खाने पीने की व्यवस्था और जो है विचार विमर्श करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए दोस्तों अनायास का कोई व्यक्ति प्रश्न नहीं पूछ सकता, तो इसीलिए बना दोस्तों शून्यकाल। ये शून्यकाल में क्या है, लोग एक प्रश्नोत्तर काल दे दिया गया, एक तरह से आप इसे इंटरवल समझ सकते हैं कि उसमें जिसको जैसा भी सवाल जवाब करना वो कर सकता है। तो यही लिख रहा है दोस्तों कि संसद में अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न ये आ, किस काल में किए जाते हैं, तो शून्य काल में किया जाता है। इसी तरह से लिख रहा है कि संसदीय शब्दावली की किस प्रथा की शुरुआत भारत ने किया था, तो याद रखिएगा पीछे मैंने देखिए लिखा है कि शून्यकाल दोस्तों एक किसकी देन है, शून्यकाल किसकी देन है, तो उत्तर क्या होगा दोस्तों, ये शून्यकाल भारत की देन है। ये सवाल भी परीक्षा में आता रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, लिख रहा है सदस्य जिन प्रश्नों का उत्तर लिखित में चाहता है। देखिए दो तरीका हो सकता है, मान लीजिए आपने प्रश्न पूछा, ठीक है, आपने क्या किया, कोई प्रश्न पूछा और उसके दो तरीके हो सकते हैं। हो सकता है कि उत्तर आपको मौखिक रूप से दिया जाए, मौखिक रूप से दिया जाए, या दूसरा तरीका हो सकता है कि उत्तर आपको क्या दिया जाए, लिखित रूप से दिया जाए। ध्यान दीजिए, अगर उत्तर लिखित रूप से दिया जा रहा है तो जाहिर सी बात है वहां पर वो कैसे हैं, उनको अतारांकित कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, अतारांकित कहते हैं। क्या कहते हैं, अतारांकित कहते हैं। जब क्या दिया जाता है, लिखित रूप से। मौखिक रूप से दोस्तों क्या हो जाता है, तारांकित हो जाता है, और लिखित रूप से क्या हो जाता है, अतारांकित हो जाता है। मैं आपको बताना चाहूंगा बच्चे कंफ्यूज बहुत होते हैं, ठीक है। आज मैं पढ़ा दे रहा हूं ना, आज के लिए तो ठीक है, लेकिन दोस्तों आगे दो चार महीने बाद आप भूल जाओगे, ये सवाल का उत्तर आप भूल जाओगे। आप सोचोगे मौखिक में तारांकित था कि अतारांकित था। हम एक काम करते हैं ना, हम आज ही आपको एक ट्रिक दे देते हैं, क्योंकि हमें पता है भूल जाओगे, तो मैं एक ट्रिक देता हूं दोस्तों। मान लीजिए आपने बड़ी बड़ी कंपनियों का एडवर्टीजमेंट पढ़ा होगा और एडवर्टीजमेंट के बाद नीचे एक छोटा सा ऐसे स्टार बना होता है और लिखा रहता है टी एंड सी। अगर ध्यान देंगे तो इसका मतलब होता है टर्म एंड कंडीशन अप्लाई, ठीक है। हर जगह जितनी बड़ी कंपनियां हैं ना, ये अपने आप को सेफ रखने के लिए ये स्टार लगा के छोटा सा टर्म एंड कंडीशन अप्लाई लिख देते हैं। क्यों?
भूल चूक माफ करो, जो बातें होंगी टर्म एंड कंडीशन में डाल देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यही आपको याद रखना है। ये स्टार जहां लगा, स्टार मतलब क्या लगा दिया, स्टार को हम तारा कहते हैं, तो तारा से याद रखेगा तारांकित। तो तारांकित जो होता है दोस्तों क्या होता है, मौखिक होता है, ठीक है। वो अभी star term and condition apply होता है, उसके अंदर क्या है आपको पता नहीं है, क्या लिखित है, होगा कहीं लिखित लेकिन आपको जानकारी नहीं है। तो तारांकित को मौखिक समझिए और अतारांकित को लिखित समझिए। इस तरह से आप एक जो है क्लू बनाइए, एक ट्रिक बनाइए याद रखने का, तब आप जीवन भर याद रख पाएंगे। क्योंकि मेरे हिसाब से पढ़ना बड़ी बात नहीं है, पढ़ के चीजों को याद रखा जाए ये बड़ी बात है, सबसे बड़ी बहादुरी इसी में है, ठीक है। तो याद रखिएगा इस सवाल को। अगला सवाल पढ़िए, लिख रहा अविलंबनीय लोक महत्व के प्रश्न। अविलंबनीय मतलब यानी कोई लोक महत्व का प्रश्न है जिस पर विलंब नहीं किया जा सकता। मान लीजिए अचानक से देश में कोई घटना दुर्घटना घट गई, तो क्या संसद के सदन जब चल रहे होंगे क्या उसके सदस्य उस बारे में बात नहीं कर सकते हैं? क्योंकि बात तो सब लिख के करना पड़ेगा, लोकसभा अध्यक्ष से पूछना पड़ेगा, तो पहले वो सब प्रक्रिया भी प्रक्रिया होगी कि बात करना जरूरी है। तो वही लिख रहा दोस्तों कि अविलंबनीय लोक महत्व का अगर कहीं प्रश्न है तो वे प्रश्न क्या कहलाते हैं जिन्हें साधारण प्रश्न के लिए निर्धारित 10 दिन की अवधि से कम में सूचना देकर दोस्तों पूछा जा सकता है, ऐसे में उन्हें अल्प सूचना प्रश्न कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है दोस्तों, उस 10 दिन वाले सेगमेंट में जब रखा जाता है इसे, तब उसे क्या कहा जाता है, अल्प सूचना प्रश्न कहा जाता है। ये अल्प सूचना प्रश्न जो दोस्तों एक आप पढ़ते होंगे या शायद आपको न भी पता हो, एक नियम 40 होता है जिसे नियम 40 कहते हैं। इस नियम 40 में दोस्तों इसी अल्प सूचना प्रश्न के बारे में बताया गया है। यह अल्प सूचना प्रश्न किससे संबंधित होते हैं, तो याद रखिएगा अविलंबनीय लोक महत्व के प्रश्न होते हैं जिनके लिए अवधि कम से कम 10 दिन की निर्धारित होती है। यही सवाल आपसे यहां पूछा जा रहा है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। करा कौन से नियम के अंतर्गत सदस्य अत्यावश्यक मतलब अति आवश्यक और अविलंबनीय विषय पर तुरंत अल्पकालिक चर्चा की मांग कर सकते हैं। अभी हमने पढ़ा दोस्तों नियम 40 है, ये वही। अच्छा एक मिनट एक मिनट, यहां चर्चा लिख रहा है ना, तो याद रखेगा इस अल्प सूचना प्रश्न के बारे में नियम 40 में बताया गया, लेकिन जहां अल्पकालीन चर्चा की मांग की बात आ जाए तो यहां पर नियम एक सौ तिरानवे याद रखिएगा। क्या याद रखेंगे, नियम एक सौ तिरानवे याद रखेंगे, जिसमें चर्चा की बात होती है, वो भी अल्पकालिक चर्चा। अगर आपसे अल्पकालिक प्रश्न के बारे में बात करें तब आप नियम 40 बताइएगा, लेकिन अगर चर्चा के बारे में बात करा तो नियम एक सौ तिरानवे आपको याद रखना है। अब मुझे बताओ, क्या आपको, आपने जहां भी कोचिंग किया, आपने जहां भी क्लास किया, ठीक है, भारतीय संविधान की, या आपके पास जो भी किताबें हैं, क्या आपको ये सारी चीजें पढ़ाई गई हैं? अगर नहीं पढ़ाई गई तो सवाल ये उठता है कि आप जब परीक्षा देने जाओगे तो क्या गारंटी है कि आप पास हो जाओगे? क्योंकि सही तो ये है कि आपने विषय को पढ़ा ही नहीं, और अगर पढ़ा भी तो उससे संबंधित सवाल को हल नहीं किया, तो क्या गारंटी है कि आप पास हो जाएंगे? तो सबसे जरूरी क्या दोस्तों, सबसे जरूरी है, इसलिए मैं आपको प्रश्नोत्तर की श्रृंखला कराता हूं ताकि आपका मन जो है विचलित ना हो। सीधे सीधे आप अपना नोट्स उठाइए, आप चाहे जहां भी पढ़ रहे हो, आप अपने टीचर से पूछिए कि बताइए आपने नियम एक सौ तिरानवे हमें क्यों नहीं बताया, सवाल आएगा तो हम क्या करेंगे, आप नियम चालीस के बारे में हमें क्यों नहीं बताएं, अल्प सूचना के प्रश्न क्या होते हैं, अल्पकालिक चर्चा क्या होती है, इसके बारे में आपने क्यों नहीं पढ़ाया। आपने वही पढ़ाया जो घिसे पीटे थे, आपने वही पढ़ाया जो याद थे, आपने वही पढ़ाया लोकसभा के सदस्यों की कार्यकाल पाँच साल होता है, राज्यसभा का छः साल होता है। क्या नौटंकी करके रखे हो? छोटे छोटे बच्चे जो पढ़ते हैं वही पढ़ते रहोगे या फिर कुछ अपडेट भी होना आपको, ठीक है। तो संविधान में बहुत कुछ पढ़ने के लिए है। आइए मैं दिखा रहा हूँ और क्या क्या पढ़ सकते हैं। लिख रहा है शून्य काल की अधिकतम अवधि कितनी होती है। बहुत अच्छा सवाल दोस्तों, हमने पीछे पढ़ा कि शून्य काल को हम प्रश्नोत्तर काल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? शून्य काल को हम प्रश्नोत्तर काल कहते हैं। शून्य काल दोस्तों भारत की देन है, ठीक है, भारत की देन है, जो जो सवाल परीक्षा में बन सकते हैं। और शून्य काल की अधिकतम अवधि कितनी होती है? तो ज्यादा समय नहीं दिया जाता दोस्तों, केवल एक घंटे का समय होता है इस शून्य काल में। एक घंटा में दोस्तों जिसको जो भी कुछ पूछना है, समझना है, वो पूछ ले, समझ ले, ठीक है, यही रहता है। तो एक घंटे का ही समय दिया जाता है, ठीक है। लिख रहा है सदस्य जिन प्रश्नों का उत्तर तुरंत सदन में चाहता है। अगर एक बात बताओ, तुरंत अगर आपको उत्तर चाहिए तो तुरंत तो आपको लिखित मिल नहीं सकता है। अगर तुरंत आपको उत्तर चाहिए मतलब आपको मौखिक रूप से उत्तर चाहिए, ठीक है, तुरंत तो मौखिक मिल जाएगा, अगर आप समय देंगे तब लिखित मिलेगा। और हमने पढ़ा है कि लिखित में अगर चाहिए तो क्या होगा दोस्तों, लिखित में होता है तो तारांकित कहते हैं, ठीक है। अच्छा पहले यहां समझिए, हमने क्या पढ़ा है, टर्म एंड कंडीशन अप्लाई, वो दोस्तों मौखिक मानते हैं। तो मौखिक की बात करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, मौखिक की बात करेंगे तो तारांकित करेंगे, तारांकित करेंगे, और अमौखिक की बात करेंगे तो अतारांकित करेंगे ना, यही देखिए लिखित की बात करेंगे तो क्या कहेंगे यहां अतारांकित। देख एक बार मैं पीछे देख लूं, मैं कुछ गलत तो नहीं बता दिया, ठीक है, एक सेकंड रुक जाइए। मैंने यहाँ क्या लिखा, मौखिक को तारांकित, लिखित को अतारांकित, ठीक है, सही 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 सही, ठीक है, मौखिक को तारांकित, लिखित को अतारांकित ही सही है, ठीक है। तो ये दोस्तों आप याद रखेंगे। तो जिसका उत्तर तुरंत चाहिए, ठीक है, वही क्या कहलाएंगे दोस्तों, तारांकित रहेंगे। भाई तुरंत चाहिए तो मौखिक ही, तो जैसे आपने कुछ हमसे सवाल किया, अब आप चाहते हैं कि नितिन सर आप अपनी क्लास में बोल भर दीजिए, तब तो भैया क्या है, तारांकित है। और आप चाहते हैं कि नहीं नितिन सवाल आप लिख के दीजिए, तब तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अतारांकित हो जाएगा। लिख रहा तारांकित प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार दिया जाता, अगर तारांकित है तो उत्तर क्या होगा दोस्तों, मौखिक रूप से दिया जाएगा। कैसे दिया जाएगा दोस्तों, मौखिक रूप से दिया जाता है। अगर तारांकित है तो उत्तर कैसे दिया जाएगा, मौखिक रूप से दिया जाएगा। अगर पूछे अतारांकित है तो उत्तर कैसे दिया जाएगा, लिखित रूप से दिया जाएगा। संसद की कार्यवाही में पहला विषय कौन सा होता है? बहुत बढ़िया सवाल और एकदम जबरदस्त सवाल। संसद की कार्यवाही जब शुरू होती है, ठीक है, मान लीजिए किसी दिन संसद की कार्यवाही स्टार्ट हुई, ठीक है, और अच्छा कितने दोस्तों सत्र चलते हैं, तो आपने पढ़ा कि संसद में कुल तीन सत्र चलते हैं। एक दोस्तों होता है बजट सत्र, क्या होता है? बजट सत्र। एक होता है दोस्तों मानसून सत्र, मानसून सत्र। एक होता है दोस्तों शीतकालीन सत्र, ठीक है, शीतकालीन सत्र। यही तीन तरह के दोस्तों सत्र चलते हैं, याद रखेंगे ये तीनों इंपॉर्टेंट, ठीक है। अभी आपसे पूछ रहा है पहला विषय कौन होता है, तो पहला विषय मतलब होता है यहाँ पर प्रश्नकाल का समय। किसका होता है दोस्तों? पहला विषय क्या होता है? प्रश्नकाल। सब सदस्य क्या करते हैं? अपने अपने प्रश्न पूछते हैं, ये प्रश्नकाल का समय होता है। लिख रहा है किसी विशेष दिन लोकसभा में, किसी विशेष विशेष दिन लोक लोकसभा में अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। पहले मुझे बताइए तारांकित मतलब क्या होता है? आपने पढ़ा दोस्तों तारांकित मतलब होता है मौखिक, ठीक है। तो बताइए कितने मौखिक प्रश्न पूछे जा सकते हैं? तो याद रखिएगा अधिकतम 20, क्योंकि आपसे क्या पूछ रहा दोस्तों, आपसे पूछ रहा अधिकतम प्रश्न कितने हो सकते हैं दोस्तों, तो याद रखेंगे अधिकतम प्रश्नों की संख्या कितनी हो सकती है, 20 प्रश्न हो सकता है। कहां पर दोस्तों? याद रखेंगे 20 प्रश्न कहां हो सकता है? लोकसभा में। एक केस और आप याद रखेगा, 20 प्रश्न तो ठीक है, एक आदमी कितना सवाल पूछ सकता है लोकसभा में? तो याद रखिएगा एक दिन में एक सदस्य केवल एक प्रश्न पूछ सकता है। ध्यान ध्यान से देखिएगा, एक दिन में, एक दिन में एक सदस्य, सब एक ही एक ही है, एक दिन में एक सदस्य केवल एक प्रश्न पूछ सकता है, केवल एक प्रश्न क्या कर सकता है दोस्तों, पूछ सकता है। और इस प्रकार अधिकतम प्रश्नों की संख्या कितनी होगी, 20। मतलब एक दिन में 20 लोगों को मौका दिया जाएगा प्रश्न पूछने का, ये आप याद रखिए। अच्छा, अब आपके मन में एक सवाल और आ गया, सर ये तो लोकसभा के बारे में है, मान लीजिए कभी सवाल राज्यसभा का दे दे तो बिल्कुल दे सकता है, राज्यसभा का दे दे तब क्या करेंगे? आइए पढ़ लेते हैं दोस्तों राज्यसभा में। अगर यही सवाल दोस्तों पूछे आपसे राज्यसभा में, क्या सवाल पूछे कि बताइए कि राज्यसभा में कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो तारांकित मतलब हो गया मौखिक, राज्यसभा में कितने मौखिक प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो उत्तर याद रखेगा एक सदस्य तीन प्रश्न पूछ सकता है। कितना पूछ सकता है? एक सदस्य तीन प्रश्न पूछ सकता है और अधिकतम की सीमा नहीं है, ठीक है। अधिकतम, अधिकतम की क्या है दोस्तों, अधिकतम की सीमा, सीमा नहीं है, ये भी याद रखेंगे। मतलब मैक्सिमम कितना भी पूछ सकता है, लेकिन जब आप लोकसभा की बात करते हैं तो यहां पर मैक्सिमम लिमिट लगी हुई दोस्तों, मैक्सिमम पूछ सकता है 20। कितना पूछ सकता है? 20। अब जिन बच्चों ने इस सारी चीजों को पढ़ा होगा इतने मन से, इतने गहराई से, वो तो जवाब दे पाएंगे, और जो नहीं पढ़ा होगा उनका क्या। अच्छा, मैं कोई विषय पढ़ाता हूं ना तो शुरुआत में क्या होता है, वीडियो लोग देखते नहीं है, ठीक है, लोगों को पसंद नहीं आता, अरे छोड़ो, बहुत लोग जी के जी एस पढ़ाते हैं। अब समझ में नहीं आता कि आप देखो ना कि लोग पढ़ाते हैं तो उसमें क्या पढ़ा रहे हैं, वो आपके काम के लायक है भी या नहीं है, या उनके वीडियो को देख करके आप जो है अपने आप को अपडेट भी कर पाते हो या जहां हो वहीं बने हो, ठीक है। सीखना पड़ेगा आपको, समझना पड़ेगा आपको। लिख रहा संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को दोस्तों क्या कहते हैं, तो पहले सो आपने क्या पढ़ा दोस्तों कि पहला विषय क्या होता है, आपने पढ़ा प्रश्नकाल पहला विषय होता है, और प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय क्या कहलाता है दोस्तों, उसे हम कहते हैं शून्यकाल। क्या कहते हैं?
प्रश्नकाल के बाद का समय क्या होता है? शून्यकाल। और इसी शून्यकाल को हम कहते हैं प्रश्नोत्तर काल। क्या कहते हैं? प्रश्नोत्तर काल कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे, बहुत अच्छा अच्छा सवाल है और ये सारे सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। लेकिन आप भारत में अल्पकालीन चर्चा की शुरुआत दोस्तों कब से हुई? ये अल्पकालीन चर्चा दोस्तों पीछे इसी अल्पकालीन चर्चा के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, तो हम लोगों ने पढ़ा दोस्तों कि अल्पकालीन चर्चा के बारे में नियम एक सौ तिरानवे हमें ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है? नियम एक सौ तिरानवे ध्यान देना है, जो पीछे हमने पढ़ा था, एकदम क्लू में बताया था, ठीक है। अच्छा, आगे लिखा दोस्तों भारत में अल्पकालीन चर्चा। अच्छा, आपसे पूछ रहा चर्चा ये शुरू कब हुई थी, तो याद रखेंगे ये चर्चा स्टार्ट हुई थी उन्नीस सौ तिरपन के बाद। कब? जबकि दोस्तों अगर आप लोकसभा पर ध्यान दीजिए, लोकसभा पर ध्यान दीजिए तो लोकसभा का गठन दोस्तों उन्नीस सौ बावन में ही हो चुका था, और राज्यसभा की बात करेंगे तो राज्यसभा का गठन भी उन्नीस सौ बावन में हो चुका था। लेकिन दोस्तों याद रखने वाली बात यह है कि ये वाला काम दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे के बाद शुरू हुआ है, सॉरी तिरानवे नहीं, उन्नीस सौ तिरपन के बाद शुरू हुआ है। किसके बाद? तिरपन के बाद। तो अगर ये सवाल परीक्षा में आए ना तो बच्चे दोस्तों हमेशा सोचते हैं कि लोकसभा का गठन हुआ होगा उसी समय से चलेगा, उनके दिमाग में बावन चलता है। आप इसको थोड़ा सा अपडेट करके पढ़िएगा, बावन नहीं, यहाँ पे आपको तिरपन पढ़ने का आवश्यकता है। लिख रहा लोक महत्व के प्रश्न पर सदन का ध्यान आकर्षित करना किन चर्चाओं का मुख्य उद्देश्य है दोस्तों? तो इसी को कहते हैं अल्पकालीन चर्चा। क्या कहते हैं दोस्तों? अल्पकालीन चर्चा, ठीक है। अल्पकालीन जो चर्चा होती है दोस्तों उसका उद्देश्य क्या है कि सदन के ध्यान को आकर्षित करना और जो लोक महत्व के मुद्दे हैं उन पर दोस्तों चर्चा करना, ये दोस्तों इसीलिए होता है। लेकिन किस संस्था का सबसे महत्वपूर्ण कार्य देश के लिए कानून का निर्माण करना है? ए भाई ये तो ऐसा घिसा पिटा सवाल पूछ दिया, ठीक है। संसद, भैया देश के लिए कानून कौन बनाता है? संसद बनाती है। अब संसद, अब इसमें आपको अलग से बोलने की जरूरत नहीं कि नहीं लोकसभा राज्यसभा राष्ट्रपति मिलकर बनाते हैं, संसद बोल दिया काम खत्म। क्योंकि संसद का जो गठन होता है वो लोकसभा राज्यसभा और राष्ट्रपति के मिलने से ही होता है, ये हमको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़िए। अच्छा ध्यान दीजिए दोस्तों, Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें आई हैं, केवल इतनी किताब नहीं है, ये सैंपल के तौर पर दिखाया जा रहा है, किताबें और भी हैं। आप मौका दीजिए, जुड़िए हमारे साथ, तब आपको पता चलेगा कि नितिन सर की क्लास में क्या क्वालिटी होती है, इनकी किताबों में क्या क्वालिटी है, इनके ई बुक में क्या क्वालिटी, सब आपको मिलेगा। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। सीधे मुद्दे पर आते हैं। अगला सवाल लिख रहा है कि क्या लोकसभा व राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक को कोई कानूनी शक्ति प्राप्त होती है? तो सीधा सीधा लिखेगा नहीं। अरे अभी तो खाली पास हुआ भैया। अच्छा, बहुत सारे बच्चे तो जानते नहीं कि कैसे पास होता है। मैं आपको एक फॉर्मेट देता हूं, जरा वो समझिएगा पास कैसे होता है कोई विधेयक, ठीक है। पहले विधेयक नाम ही नहीं होता है, पहले उसे इंग्लिश में कहा जाता है बिल। सबसे पहले दोस्तों एक बिल पेश किया जाता है। कहां पर दोस्तों? संसद के किसी भी सदन में क्या पेश किया जाता है? बिल पेश किया जाता है। जब ये बिल दोस्तों राज्यसभा लोकसभा से पास हो जाता है तब इसे क्या कहते हैं दोस्तों? तब इसे हम क्या कहते हैं? विधेयक कहते हैं। तो ध्यान देंगे कि विधेयक कब कहलाता है? विधेयक तब कहलाता दोस्तों जब यह क्या होता है, चाहे लोकसभा की बात करें चाहे राज्यसभा की बात करें, लोकसभा और राज्यसभा से दोस्तों जब ये पास हो जाता है तब ये क्या कहलाता है, विधेयक कहलाता है। आगे आ जाइए, आगे दोस्तों अब ये अधिनियम कब बनता है, अधिनियम कब बनता है? अधिनियम दोस्तों तब बनता है जब सिग्नेचर हो जाए, ठीक है, सिग्नेचर हो जाए दोस्तों किसका, याद रखेगा राष्ट्रपति का। किसका दोस्तों, राष्ट्रपति का जब सिग्नेचर हो जाता है तब जाकर के क्या हो जाता है, यह अधिनियम बन जाता है, एक्ट बन जाता है। समझ में आ रहा है, ये एक तरीका होता है। तो अभी आपसे पूछ रहा है कि क्या लोकसभा और राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक के पास कोई कानूनी शक्ति होती है, तो अभी बना, अभी राष्ट्रपति का साइन ही नहीं हुआ है, और जब तक राष्ट्रपति का साइन नहीं होगा तब तक वह अधिनियम नहीं बनेगा, और जब तक अधिनियम नहीं बनेगा तब तक उसमें कोई कानूनी शक्ति नहीं होती। जब लागू होगा तब ना होगी कानूनी शक्ति। अगला सवाल, लोकसभा और राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक को किसकी सहमति के बाद कानूनी शक्ति प्राप्त हो जाती है? तो याद रखेगा दोस्तों राष्ट्रपति की सहमति। किसकी सहमति? तो याद रखेंगे राष्ट्रपति की सहमति के बाद क्या हो जाता है दोस्तों, उसको एक पावर मिल जाता है कि अब वो उसको कानूनी शक्ति मिल गई है, अब उसे शक्ति के साथ लागू भी किया जा सकता है। अगला सवाल, लोकसभा व राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर किए जाने के बाद क्या बन जाता है? तो याद रखिएगा अब यह क्या बन जाएगा दोस्तों, अब यह अधिनियम बन जाएगा। क्या बन जाता है? अधिनियम बन जाता है, जिसे इंग्लिश में हम एक्ट कहते हैं, ठीक है, अधिनियम बन जाता है। जब तक साइन नहीं हुआ है तब तक उसे विधेयक कहते हैं, और जब पास नहीं हुआ तब उसे हम बिल कहते हैं। समझ में आ गया ना, इसको याद रखेंगे। आगे सवाल देखिए, लिख रहा संसद के किन अंगों की सहमति से कानून का निर्माण होता है? तो याद रखेंगे दोस्तों सहमति यहां किसकी किसकी जरूरत है, एक तो लोकसभा की भी सहमति जरूरी है और दूसरा दोस्तों राज्यसभा की सहमति भी जरूरी है, ठीक है। तो लोकसभा और राज्यसभा की सहमति जरूरी है, और इसके साथ साथ तीसरे नंबर पे क्या राष्ट्रपति लिखना चाहिए? अब मैं बता रहा हूं क्यों राष्ट्रपति लिखना है। क्यों? अगर आप कानून निर्माण की बात करें तो निर्माण तभी संभव है जब राष्ट्रपति का हस्ताक्षर हो। बिना हस्ताक्षर के क्या कानून निर्माण हो सकता है? उत्तर होगा नहीं। तो इनको याद रखेंगे, यानी इन तीनों को मिलाकर के दोस्तों यह कानून बनता है। लिख रहा है लोकसभा या राज्यसभा में पेश पारित प्रस्तावित कानून को क्या कहा जाता है? जो अभी राज्यसभा या लोकसभा में पेश किया गया दोस्तों उसे क्या कहा जाता है? पेश पारित दोनों लिख दिया दोस्तों, पेश होने के बाद पारित लिख दिया, तो अगर पारित हो गया है तब वो क्या बन जाता है दोस्तों? तब वह विधेयक बन जाता है। क्या बन जाता है दोस्तों? विधेयक बन जाता है। याद रखेंगे जब पारित हो गया है तब, ठीक है, ये लिख भी रहा है यहां पर। आगे सवाल देखिए, लिख रहा है क्या लोकसभा या राज्यसभा में पेश विधेयक को कोई कानूनी शक्ति प्राप्त होती है? तो अभी नहीं। कानूनी शक्ति दोस्तों कब प्राप्त होगी? याद रखेंगे जब राष्ट्रपति का हस्ताक्षर हो जाएगा तब दोस्तों उसे कानूनी शक्ति मिलेगी, अन्यथा उसे कानूनी शक्ति प्राप्त नहीं होती। बात खत्म, समझ में आ गया ना? आगे बढ़ो। लिख रहा किस संसदीय नियम के तहत गैर सरकारी सदस्यों द्वारा, जो गैर सरकारी सदस्य हैं उनके द्वारा भी दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है। और क्यों पूछा जाता है? जब दोस्तों अल्पकालीन मुद्दे से संबंधित प्रश्न हो। किससे संबंधित हो? अल्पकालीन मुद्दे का प्रश्न दोस्तों, तो यहाँ दोस्तों जो आपने पीछे पढ़ा था नियम 40 ना, वो नियम 40 आप याद रखेगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और चर्चा की बात करेगा तो नियम एक सौ तिरानवे याद रखेंगे। अच्छा, अगर क्या लिख दे दोस्तों, अगर सामने लिख दे अल्पकालीन चर्चा, क्या लिख दे दोस्तों, अल्पकालीन चर्चा लिख दे, तो चर्चा तो संसद के सदस्य जो होंगे वही करेंगे, तब हम क्या करेंगे दोस्तों, तब हम लिखेंगे यहाँ पर नियम एक सौ तिरानवे, और नहीं तो हम क्या करेंगे, नियम चालीस करेंगे, ठीक है। सरकार के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव संबंधित है। अब देखिए किस सरकार के विरुद्ध होता है, तो याद रखिएगा बहुमत सरकार, जिसकी बहुमत होती है, ठीक है, उस सरकार के विरुद्ध क्या किया जाता है, निंदा प्रस्ताव पेश किया जाता है। जो विपक्षी होते हैं वो निंदा प्रस्ताव पेश करते हैं और उसे हम क्या नाम देते हैं दोस्तों, स्थगन प्रस्ताव देते हैं। इस स्थगन प्रस्ताव के माध्यम से सदन की कार्यवाही कुछ समय के लिए स्थगित कर दी जाती है या रोक दी जाती है, ठीक है। कब, जब कोई गंभीर विषय पर चर्चा हो रही हो तब दोस्तों रोक दिया जाता है। यह स्थगन कितने समय के लिए हो सकता है, तो हमने बताया था दोस्तों यह स्थगन कुछ घंटों के लिए हो सकता है, कुछ हफ्तों के लिए हो सकता है, हफ्तों के लिए हो सकता है, या कुछ दिनों के लिए हो सकता है, ठीक है। याद रखेंगे ये इतना हो सकता है, स्थगन की बात हो रही है। लिख रहा है कितने सदस्यों की अनुमति के पश्चात स्थगन प्रस्ताव लाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि एक आदमी निंदा प्रस्ताव ला दे, नहीं, उसके लिए कम से कम मेंबर कितने होने चाहिए दोस्तों, तो कम से कम 50 सदस्यों के द्वारा क्या किया जाता है, यह स्थगन प्रस्ताव लाया जाता है। उसके बाद जाके लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा इसकी अनुमति मिलती है, तब दोस्तों यह निंदा प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाता है। ये आप याद रखेंगे। तो कम से कम संख्या बल यहां कितनी होनी चाहिए, 50, वो भी विपक्ष के लोग यहां रहते हैं। लिख रहा है किसी विषय पर सदन की राय जानने वाले मसौदे को क्या कहा जाता है। अगर सदन की राय जानना है और ऐसा किसी भी विषय पर, किसी मुद्दे पर सदन की राय जानना है तो उसे क्या कहा जाता है दोस्तों, उसे हम कहते हैं प्रस्ताव। क्या कहते हैं दोस्तों, अगर राय जानने के मसौदे रखे गए तो उसे प्रस्ताव कहते हैं। और प्रस्ताव में ध्यान रखने वाली बात यह है कि मुद्दा चाहे सरकारी का हो या मुद्दा चाहे दोस्तों गैर सरकारी का हो, ठीक है, इसमें दोनों को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। तो मुद्दा चाहे सरकारी का हो चाहे मुद्दा गैर सरकारी का हो, इन दोनों सदस्यों द्वारा दोस्तों याद रखेंगे, दोनों सदस्यों द्वारा यह प्रस्ताव रखा जा सकता है, ठीक है। दोनों के द्वारा, दोनों के द्वारा द्वारा प्रस्ताव रखा जा सकता है, प्रस्ताव रखा जा सकता है, ये आपको ध्यान देने वाली बात है। अगला सवाल लिख रहा है सामान्यतः प्रस्ताव कितने प्रकार के होते हैं। आपको यहां क्या बताना दोस्तों, आपको सीधा सीधा टाइप बताना है कि जो प्रस्ताव होते हैं, ठीक है सरकारी रखे गैर सरकारी रखे, लेकिन ये कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों, तो इनके कुल तीन प्रकार होते हैं, याद रखेगा। एक होता है मूल प्रस्ताव, क्या होता है दोस्तों, मूल प्रस्ताव एक होता है, ठीक है। दूसरा होता है दोस्तों स्थानापन्न प्रस्ताव, क्या होता है, स्थानापन्न। कल हम लोग पढ़ भी रहे थे दोस्तों, जिसमें मैंने आपको बताया था जैसे आपको चाय की जगह काफी ऑफर कर दिया जाए, ठीक है, इस तरह से। और तीसरा होता है दोस्तों सहायक प्रस्ताव, ठीक है, क्या होता है, सहायक प्रस्ताव। तो ये तीन तरह के दोस्तों प्रस्ताव होते हैं, इनको याद रखिए। करा जो प्रस्ताव स्वयं में क्या होते हैं दोस्तों, पूर्ण होते हैं। अगर पूर्ण हैं तो क्या कहलाते हैं दोस्तों, उन्हीं को कहते हैं मूल प्रस्ताव। क्या कहते हैं दोस्तों, उन्हीं को कहते हैं मूल प्रस्ताव। मान लीजिए यहां पर लिख देता दोस्तों कि जो प्रस्ताव किसी पर निर्भर है तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे स्थानापन्न कहते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों उसके लिए उसे किसी की मदद चाहिए तब होगा, ठीक है। कर स्थानापन्न प्रस्ताव किस नियम के तहत लाए जाते हैं, ठीक है। स्थानापन्न प्रस्ताव दोस्तों यहां पूछ रहा है ये किस नियम के तहत संसद में लाए जाते हैं, तो पढ़िएगा दोस्तों, एक नियम है नियम 342। क्या है दोस्तों? नियम 342। पीछे हम लोगों ने पढ़ा नियम 40, नियम एक सौ तिरानवे और अभी पढ़ रहे हैं दोस्तों 342। अभी आगे हम लोग तीन सौ बावन भी पढ़ेंगे। तो नियम 342 क्या कहता है? स्थानापन्न प्रस्ताव इसी नियम के तहत दोस्तों लाए जाते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और ये प्रस्ताव के विकल्प के रूप में लाया जाता है, क्योंकि तभी तो आप क्या कहेंगे, उसे नाम क्या देंगे, तभी तो उसे आप स्थानापन्न कहेंगे, विकल्प। जैसे चाय का विकल्प क्या है, कॉफी है, इस तरह से दोस्तों लाए जाते हैं। करेक्ट कटौती प्रकार, कटौती प्रस्ताव ये किस प्रकार का प्रस्ताव है? अगर अगर हम मानते हैं कि प्रस्ताव तीन तरह का होता है, मूल, स्थानापन्न और सहायक, तो दोस्तों उसमें कटौती किस तरह का है? कटौती प्रस्ताव दोस्तों सहायक प्रस्ताव माना जाता है। क्या माना जाता है? कटौती को किसके अंतर्गत रखते हैं? सहायक के अंतर्गत रखते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों यह अन्य प्रस्ताव पर निर्भर होता है, ठीक है, अन्य प्रस्ताव प्रस्ताव पर निर्भर। अच्छा एक बात है, निर्भर होता है कि निर्भर नहीं होता है, क्योंकि नाम क्या दोस्तों, सहायक, तो सिंपल सी बात है कि अन्य प्रस्ताव पर निर्भर होगा तभी सहायक होगा। लेकिन याद रखेगा ये एक खासियत यहां बता दूं मैं कि सहायक प्रस्ताव पर मतदान नहीं होता है, ठीक है, मतदान मतदान नहीं होता, ठीक है। सहायक प्रस्ताव पर कभी भी याद रखेंगे मतदान नहीं होता है। सवाल यह भी पूछा जाता है। लिख रहा स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा कब होती है, ठीक है, स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा कब होती है? स्थगन प्रस्ताव कुछ घंटे, कुछ हफ्तों, कुछ महीनों के लिए लाया जा सकता है। और याद रखेंगे प्रश्नकाल के बाद, प्रश्नकाल प्रश्नकाल के बाद बाद इसको अनुमति रहती है, ठीक है। किसको दोस्तों अनुमति रहती है, किसको? स्थगन प्रस्ताव के बारे में चर्चा के लिए दोस्तों अनुमति मिलती है। और एक तरह से देखा जाए तो एक समय भी निर्धारित है, शाम को चार बजे से लेकर के साढ़े छह बजे का दोस्तों जो समय निर्धारित है वो किससे संबंधित है? वो स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा से संबंधित समय है। ये फिक्स समय है, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो मुझे लग रहा है बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो हैरान परेशान हो रहे हैं कि सर ये संविधान आप पढ़ा रहे हैं और कहां से पढ़ा रहे हैं, हमने पढ़ा क्यों नहीं, हमें क्यों नहीं पढ़ाया गया, ये तो भाई आप जानिए। आप हमारे पास आएंगे तो हम ये कहते हैं ना कि आप विषय को एक बार पढ़िए और इतना विधिवत पढ़ लीजिए कि भारत का कोई भी एग्जाम हो वो रुकना नहीं चाहिए। ये हमारे कुछ नोट्स हैं दोस्तों, बड़े शानदार नोट्स हैं जो हमने हाथ से तैयार किए हैं, आप इन्हें भी ले सकते हैं। बाकी किताबें हैं, आप उन्हें परचेज कर सकते हैं। मैं तो कह रहा हूँ आप बैच परचेज कीजिए ना, खुश हो जाएंगे दोस्तों। कोई भी बैच परचेज करिए, नितिन सर का बैच होना वो परचेज कीजिए। हमारे पास एग्जाम वाइज भी बैच है जिसमें बहुत सारे हमारी टीम के द्वारा पढ़ाया जाता है, लेकिन जब आप मेरे बैच को लेंगे ना तब आपको लगेगा कि वाकई हम समझ पा रहे हैं कि एक विषय पर इतनी अच्छी पकड़ बांध पा रहे हैं कि हम जो है कहीं लूज होने का चांस ही नहीं। तो मौका दीजिए और समय एकदम मत गवाइए, ठीक है। हिंदी की भी क्लास चलती बहुत शानदार सी, शाम की क्लास चल रही है अभी। ये आपको दोस्तों जीके जीएस की क्लास दिया जा रहा है। पाँच हज़ार पाँच सौ पचास सवाल हम लोगों ने अपनी क्लास में कवर कर लिया। जब मैं शुरू शुरू में कहता था कि आप बैच को ज्वाइन करिए, पढ़िए, लोग मानते नहीं थे। कहता था कि एक हज़ार होगा, दो हज़ार होगा, पाँच हज़ार होगा, और देखो फिर वादा कर रहा हूँ कब सात हज़ार हो जाएगा, कब दस हज़ार हो जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। इसी सीरीज में मैं आपको पढ़ा के दिखाऊंगा, ठीक है। धीरे धीरे, ज़्यादा नहीं, हम लोग तीस तीस सवाल करते गए और सब कुछ पढ़ते गए और आज देखो यहाँ तक आ गए हैं। एक निवेदन दोस्तों आपसे, अगर आपको लगे कि नितिन सर निश्चल भाव से पढ़ा रहे हैं, हमारे लिए मेहनत कर रहे हैं, हमें अच्छे से चीज़ों को समझा रहे हैं, तो आप खाली वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और वीडियो को पूरा देखिए। निवेदन आप सभी से, देखिए आपका अपना चैनल है, आज तक आप ही लोगों के सहयोग से यहाँ पहुंचा है और आगे भी दोस्तों आपका ही सहयोग मैं चाहता हूँ। निवेदन आप सभी से केवल इतना करिएगा, बाकी सब मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं जी भर के आपको पढ़ाऊंगा, खुशी कर दूंगा आपको, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत, thank you, thank you so much.